Hello everyone, welcome to academy. I hope आप लोग सब अच्छे होंगे। आप लोग बता दूं, शिक्षक भर्ती को लेकर सबसे बड़ी न्यूज़ निकल के आ रही है जो आप लोग को ओबीसी आरक्षण को लेकर क्या है, ओबीसी आरक्षण को लेकर 27% जो आरक्षण आप लोग को मिल दिया गया है उस पर सरकार का क्या फैसला है। क्योंकि अभी तक जो आप लोग की वर्ग वन, आप लोग के वर्ग वन और वर्ग दो में जो भर्तियां हुई हैं उसमें जनरल कैटेगरी को भर्ती दे दी गई है, लेकिन ओबीसी को अभी इसमें भर्ती नहीं दी है, क्योंकि सरकार के द्वारा बोला जाता है कि 27% आरक्षण दिया जाएगा, लेकिन ये मामला जो है कोर्ट में पहुंच चुका है, बहुत पहले से है, लेकिन सरकार बोलती है हम 27% आरक्षण देंगे, फिर नियुक्ति क्यों नहीं दी जा रही है। सरकार की अड़चन है, सरकार अपने कोर्ट में पेश नहीं होना चाहती है, बस भाषण में अपनी आवाज़ बोल देती है लेकिन उसको विचार नहीं करती। अपने जो है कोई भी सरकारी वकील कोर्ट में नहीं पेश होने देती है, अपना पूरी क्राइटेरिया फुलफिल नहीं करती, बस घोषणाओं में बोल देती है कि हम 27% आरक्षण देंगे, नोटिफिकेशन भी, भी निकाल दिया जाता है कि हम 27% आरक्षण देंगे, लेकिन वर्ग दो वर्ग वन के जो टीचर्स वैकेंसी है जो सेलेक्टेड हुए हैं उनके द्वारा यह धरना प्रदर्शन आप लोग के भोपाल में किया जा रहा है। आप लोग को इसी वीडियो के एंड में आप लोग को वीडियो दिखाएंगे किस तरह का धरना प्रदर्शन चल रहा है। सभी लोग के सपोर्ट से यह बात सरकार के कानों तक गूंजना है, क्योंकि आप लोग को दबाव डालना ही डालना है, क्योंकि 2023 में एग्जाम है, क्या है सॉरी चुनाव है, तो सरकार सुनना ही सुनना पड़ेगा, हर हालत में उनको सुनना पड़ेगा, या 27% दो या 14%, जो भी हो, इसका मामला आप लोग को जल्द से जल्द निपटारा करना चाहिए, क्योंकि जो सेलेक्टेड कैंडिडेट हैं उनको तो नियुक्ति मिलनी ही मिलनी चाहिए। अपनी राय आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर कीजिएगा इस धरने प्रदर्शन से और सरकार की फैसले से कि यह सरकार क्या करना चाहती है। कोर्ट में तो कोर्ट में हाजिर होती नहीं है सरकार, और उसे अपने बातों बातों बोलते हैं 27% देंगे और कोर्ट बोलता है कि 14% से आरक्षण ज़्यादा नहीं मिलेगा। क्या है पूरी बोलते हैं आप लोग बता दूं, ये ओबीसी के चयनित भोपाल में जो चयनित शिक्षक हैं, चाहे वर्ग वन के होंगे चाहे वर्ग दो के होंगे, आरक्षण को लेकर आंदोलन कर रहे हैं। मध्य प्रदेश की बीजेपी की सरकार ने पिछड़ा वर्ग के लिए साथ साथ बहुत बड़ा अन्याय किया है। वर्ग वन में ओबीसी की लिस्ट जारी नहीं की, की जिस कारण धरना शुरू की गई है। तपती धूप में शिवराज सिंह चौहान को टैग भी किया गया है Twitter पे। जी आपको कहते हैं कि 27% आरक्षण लागू होगा, तो क्या आप इस आरक्षण को लागू कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, सबसे बड़ी बात है। लेकिन अभी यह मामला कोर्ट में है। वर्ग वन की जो है लिस्ट भी अभी तक जारी नहीं हुई है, और जो है वर्ग दो की तो लिस्ट जारी हुई है लेकिन नियुक्ति नहीं हुई है। ओबीसी कोई भी, चाहे वर्ग वन हो चाहे वर्ग दो हो, दोनों की नियुक्ति नहीं हुई है। बस जनरल वालों की कुछ पोस्टों पर नियुक्ति हुई है, वो भी सभी पोस्ट पर अभी उनकी भी नियुक्ति नहीं की गई है। ये है पूरी न्यूज़। आइए देखते हैं आप लोग की इस वीडियो से आप लोग अपना राय कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर कीजिएगा। क्या है, कमेंट बॉक्स से अपनी राय जरूर शेयर कीजिएगा। आप लोगों को क्या सरकार इसका फैसला 27% कर पाएगी, अपने आरक्षण दे पाएगी कि 14% ही आरक्षण आप लोगों को मिलेगा। कोर्ट तो बोलता है 14%, ऐसे ही एमपीपीएससी का रिजल्ट भी रुका हुआ था, लेकिन फिलहाल उसका रिजल्ट जारी कर दिया गया था 27% और 14% देकर।
अब इसमें लेकर आप लोग को वर्ग तीन, वर्ग दो, वर्ग दो, इसी तरह से आप लोग को देखना वर्ग थ्री का भी आप लोग को एग्जाम लिया जा रहा है, लेकिन फिर से इसका रिजल्ट रोक दिया जाएगा इसी आरक्षण को लेकर। पहले रिजल्ट रोका जाएगा, रिजल्ट के बाद नियुक्ति, नियुक्ति के समय भी यही आरक्षण यही पर चलता रहेगा कि चौदह परसेंट दिया जाए कि सत्ताईस परसेंट दिया, दिया जाए, फिर आप लोगों को बहुत ही लेट इसमें आप लोगों की नियुक्ति मिल सकती है। चलिए वीडियो देख लेते हैं किस तरह का धरना प्रदर्शन चल रहा है।
मैम ये हटा दीजिए, ये ले लीजिए। तो मैम ये तेरह।